नमस्कार, मैं rishika jain एक बार फिर एक नए मुद्दे के साथ सिर्फ 1% Daily पर। आज हम भारत की, या यूं कहूं कि भारत के युवाओं की दो सबसे बड़ी दिक्कतों के बारे में बात करेंगे। और ये दिक्कतें हैं, पहली है Heart Attack और दूसरी है Unemployment यानी बेरोजगारी। जनरली अगर हम समझे तो हमें क्या समझ आता है, Heart Attack मतलब बायोलॉजिकल प्रॉब्लम, शारीरिक दिक्कत है, और दूसरी तरफ बेरोजगारी या Unemployment एक फाइनेंशियल प्रॉब्लम है। इनफैक्ट मैं दावे के साथ कह सकती हूँ कि हम में से मेजॉरिटी ऑफ लोगों के लिए दोनों दिक्कतें बहुत अलग-अलग हैं। हम इनका आपस में कोई ताल्लुक समझते ही नहीं। एक बार पर आप अपने मेमोरीज को रिवाइंड कीजिए और याद करने की कोशिश कीजिए कि जब भी हमारे आसपास किसी को Heart Attack आता है तो हम कैसी बातें सुनते हैं या करते हैं भी हैं। मोटापा बहुत ज़्यादा था, एक ही जगह बैठा रहता था, फिजिकल एक्सरसाइज नहीं करता था, गलत आदतें थी, and so and so on. और दूसरी तरफ अगर कोई ऐसा युवा है जिसकी पढ़ाई पूरी हो गई या जो बेरोजगार है, जो घर पर खाली बैठा है, जिसके पास रोजगार नहीं है, जो एम्प्लॉयड नहीं है, उसके बारे में हमारे समाज में कैसी बातें होती हैं? नल्ला है, कुछ करना नहीं है, घर पे खाली बैठा रहता है, फ्यूचर नहीं है, माँ बाप के पैसों में आग लगा दी, दिल्ली जाके किया क्या था, इतनी पढ़ाई करने का फायदा क्या हुआ, and so and so on, right. इसका मतलब हमें क्या समझ आ रहा है कि हमारे समाज के लिए बेरोजगारी या Unemployment मतलब कि बच्चा बेकार है और एक फाइनेंशियल प्रॉब्लम है, और दूसरी तरफ Heart Attack मतलब कि शारीरिक दिक्कत थी जिससे Heart Attack आ गया, या मतलब बायोलॉजिकल प्रॉब्लम है। लेकिन ऐसा नहीं है। Heart Attack और बेरोजगारी, Unemployment आज के टाइम पे फाइनेंशियल और बायोलॉजिकल प्रॉब्लम से ज़्यादा एक सोशल प्रॉब्लम बन चुके हैं, एक सामाजिक दिक्कत बन चुके हैं, एक मेंटल प्रेशर बन चुके हैं। और हम इन दोनों चीज़ों को जिस जहाँ अलग-अलग देख रहे हैं, वहीं पर इन दोनों चीज़ों में एक बहुत बड़ा ताल्लुक है, जो कि हमें बताया है ICMR की रिपोर्ट ने, Indian Council of Medical Research की रिपोर्ट ने। अभी कुछ टाइम पहले ही ICMR की एक रिपोर्ट आई थी जिसमें उन्होंने ये बताया था कि भारत में ऐसे युवा जो बेरोजगार हैं, जो अनएम्प्लॉयड है, जिनके पास रोजगार नहीं है, उनको Heart Attack, हार्ट प्रॉब्लम्स होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं कंपेयर टू those जिनके पास रोजगार है, जो एम्प्लॉयड है। मतलब जिनके जो Unemployment है, जो जहाँ पर Unemployment है, जो लोग अनएम्प्लॉयड है, जिनके पास रोजगार नहीं है, जहाँ बेरोजगारी है, वहाँ Heart Attack के चांसेस ज़्यादा हैं। और जहाँ पर लोग एम्प्लॉयड हैं, जहाँ पर युवाओं के पास रोजगार है, वहाँ Heart Attack के चांसेस कम हैं। पर ऐसा क्यों?
समझ आ रहा है कि ताल्लुक तो है, पर ऐसा क्यों, ये समझना भी ज़रूरी है। ऐसा इसलिए क्योंकि एक युवा के लिए, एक यूथ के लिए Unemployment, खाली बैठना, बेरोजगारी एक फाइनेंशियल दिक्कत से ज़्यादा एक मेंटल और सोशल प्रेशर बन जाता है, एक स्ट्रेस बन जाता है। और ये कैसे बनता है वो हम ऐसे समझ सकते हैं। जब एक युवा खाली बैठा होता है तो उसके ऊपर बहुत तरह के प्रेशर होते हैं जिससे वो मेंटली वीक होता है। जैसे कि इतने पैसे खर्च करने के बाद भी ड्रीम फुलफिल ना होना। दूसरा, घर का फाइनेंशियली वीक होना क्योंकि रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट नहीं मिल रहा है, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट नहीं मिल रहा है। इन्वेस्टमेंट तो कर दी, पढ़ाई कर ली, लेकिन उस पर रिटर्न नहीं मिल रहा है, इसलिए घर फाइनेंशियली वीक हो रहा है। और तीसरा, समाज और रिश्तेदारों के ताने और फालतू के सवाल काफ़ी होते हैं एक यूथ को, एक अनएम्प्लॉयड यूथ को वीक करने के लिए, मेंटली वीक करने के लिए। लेकिन हम यहाँ पर ये नहीं समझते कि भारत, जहाँ पर आईआईटीज जैसे टॉप इंस्टीट्यूशंस भी आज के टाइम पे 100% प्लेसमेंट नहीं दिलवा पा रहे हैं, वहाँ पर आज के टाइम पे लाखों लाखों youth MBBS, journalism, engineer, CA, पता नहीं क्या क्या करके बेरोजगार बैठे हैं। इसमें शायद उस यूथ की गलती नहीं है, लेकिन हमारे सोशल स्ट्रक्चर की गलती है, हमारे इकोनॉमिकल स्ट्रक्चर की गलती है, हमारे देश की सरकार की गलती है, हम सबकी गलती है। और फिर इसी मेंटल वीकनेस के चक्कर में जो वो युवा मेंटली वीक हो गया है, ये सब सोच सोच के, उसी का रिजल्ट होता है कि उसकी स्लीप साइकिल बिगड़ जाती है, नींद ही नहीं आती या बहुत ज़्यादा नींद आती है, बेटाइम नींद आती है, टाइम पर नींद नहीं आती है, फिजिकली इनएक्टिव हो जाता है, पूरे टाइम एक ही रूम में एक ही बेड पे पड़े रहता है, कोई फिजिकल एक्सरसाइज नहीं, बाहर नहीं जाना। तीसरी सोशल इनएक्टिवनेस आ जाती है, किसी से मिलना नहीं है, किसी से बात नहीं करनी है, कहीं पार्टीज में नहीं जाना है, सोशली इनएक्टिव हो जाता है। और इन्हीं सब चीज़ों का लॉन्ग टर्म इफेक्ट होता है heart problems, heart attack, blood pressure और डायबिटीज़ जैसी खतरनाक बीमारियां जो हम किसी टाइम पर बुढ़ापे का या फिर बुढ़ापे की बीमारियां समझते थे, वो आज के टाइम पे हमारे युवाओं को हो रही है। अब हमें ये तो समझ आ गया कि Heart Attack और Unemployment एक सामाजिक दिक्कत है, एक सोशल प्रॉब्लम है और आपस में ताल्लुक भी रख रही हैं, और इससे हमारा यूथ, हमारा यूथ खराब हो रहा है, हमारे यूथ खतरे में आ रहे हैं। तो इसका सॉल्यूशन क्या है? इसका सॉल्यूशन ये है कि सबसे पहले तो इंडिया में बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि जॉब क्रिएशन किया जाए, जॉब्स बनाई जाएं ताकि लोगों को जॉब मिले। आज के टाइम पे भारत में जॉब्स की ही कमी है, जॉब्स है ही नहीं। दूसरी चीज़, प्राइवेट सेक्टर में वर्किंग आवर्स और सैलरी दोनों को रेगुलेट स्ट्रिक्टली करना चाहिए, तभी कुछ हो सकता है, क्योंकि आज के टाइम पे इतना बुरा हाल है प्राइवेट सेक्टर का, बहुत ज़्यादा।
तीसरा, गवर्नमेंट एग्जाम्स टाइम पे हो, फेयरली हो, टाइम पे रिजल्ट आए और लोगों को टाइम पे नौकरियां मिले। चौथा, हम रिजर्वेशन ख़त्म नहीं कर सकते क्योंकि आज भी बहुत पिछड़े लोग हैं जो पिछड़े ही हैं, लेकिन क्रीमी लेयर इंट्रोड्यूस करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है ताकि प्रपोर्शन ऑफ रिजर्वेशन ख़त्म हो, जो फालतू के लोगों को रिजर्वेशन मिल रहा है वो चीज़ ख़त्म हो। और सबसे लास्ट चीज़ और सबसे ज़रूरी चीज़, हमें ज़रूरत है कि हम अपना सोशल एनवायरनमेंट सही करें। हम समझें कि बेरोज़गारी से हमारे ताने, हमारा ये सोशल टॉक्सिक एनवायरनमेंट एक यूथ पर मेंटल स्ट्रेस क्रिएट कर सकता है। इसलिए हमें ज़रूरत है कि हम अपना सोशल एनवायरनमेंट भी सही करें और ये सब तब होगा जब हम साथ मिलकर इस बारे में सच में सोचेंगे। सो थैंक यू एवरीवन। और यार बीइंग अ यूथ मुझे ये इशू बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगा था। मुझे लगा था कि हमारे ये यूथ्स की सच में प्रॉब्लम है और हम ये सब चीज़ें फेस कर रहे हैं। तो अगर आपको भी ऐसा लगता है और आपको लगता है कि हमारी सोसाइटी को ये चीज़ समझनी चाहिए, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, लोगों तक पहुंचाओ ताकि उन्हें चीज़ समझ आए। और चैनल को Subscribe करना मत भूलना ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो का अपडेट टाइम से मिल जाए। Thank you.